नमस्कार, मैं विक्रम पटेल आप सभी को आपके अपने ही चैनल Sikhen Kuchh Alag में हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने जाना था न्यून कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात। जी हाँ, न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात में क्या संबंध होता है, उसके साथ साथ न्यून कोण किसे कहते हैं, और उसके साथ साथ हम लोग ढेर सारी फॉर्मूलाएं जाने थे, डिफिनीशन जाने थे कि हाँ साइन ए का मान कैसे निकालते हैं, कॉस ए का मान कैसे निकालते हैं, लंब कर्ण और आधार किसे कहते हैं, कैसे पहचाने, ये सभी जो हम लोग की डाउट था ये हमने सभी फुल डिटेल में उसे क्लियर कर दिए। और दोस्तों आज की जो ये हमारी तीसरी वीडियो है वो ये है, क्या यदि आपको किसी समकोण त्रिभुज का दो भुजाओं का अनुपात दिया हो तो तीसरी भुजा की लंबाई हम कैसे ज्ञात करते हैं। जी हाँ, ये एक टॉपिक है जिसमें आज हम लोग जानेंगे फुल डिटेल में कि यदि किसी भी समकोण त्रिभुज में आपको दो भुजाओं का अनुपात यदि दिया हो तो हम तीसरी भुजा कैसे ज्ञात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक बात आप जान लीजिए कि तीसरी भुजा ज्ञात कर सकते हैं हम, वो किसकी मदद से, तो पाइथागोरस प्रमेय की मदद से हम तीसरी भुजा ज्ञात कर सकते हैं। तो वो ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन कैसे कर सकते हैं ये हम आज इस वीडियो में सीखते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर टॉपिक हमारा क्या है, किसी कोण ए के त्रिकोणमितीय अनुपात को ज्ञात करना है। जी हाँ, ये क्या है, एक ट्रायंगल है जिसमें क्या है, कोण ए, कोण ए के त्रिकोणमितीय अनुपात को ज्ञात करना है जब एक कोण का एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया रहेगा। मान लीजिए कि किसी भी प्रकार के आपके पास एक समकोण त्रिभुज दिया जा, जा रहा है, उसमें क्या है, कोण ए, कोण ए के हिसाब से हमको चलना है। यदि क्या है, कोण ए का क्या है, एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया रहेगा, यानी दो भुजाओं का अनुपात दिया रहेगा, तो हम तीसरी भुजा को कैसे निकालेंगे, यानी तीसरी भुजा की लंबाई कैसे ज्ञात करते हैं। दोस्तों इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, knowing the value of trigonometric ratios of an acute angle A when one trigonometric ratio of angle A is given, यानी एक अनुपात आपको दिया रहेगा और अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात आपको ज्ञात करना है, वो हम कैसे ज्ञात करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ। क्वेश्चन इस प्रकार से पूछते हैं, वो कैसे, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है, यदि किसी समकोण त्रिभुज ए बी सी में, जी हाँ, किसी भी प्रकार के आपको समकोण त्रिभुज दिए रहेंगे, पी क्यू आर रहेगा नाम कोई भी, उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। क्या हम लोग को प्रोसेस समझना है कि किस प्रकार से निकालते हैं। तो यहाँ पे ये है हमारा क्या है, यदि किसी समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी, यहाँ पे क्या है, कोण बी, यहाँ पे मैंने बोल गया था, तो यहाँ पे क्या है, कोण बी नब्बे डिग्री, यानी कोण बी क्या है, ये समकोण है, ये ऐसे लिखा भी रहेगा कि कोण बी समकोण है। कोण बी क्या है हमारा नब्बे डिग्री है, यानी ये समकोण है। उसमें क्या है, बी सी बटा ए बी दिया हुआ है, यानी बी सी अनुपात, इसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, क्या है, इस प्रकार से लिखा रहता है बी सी अनुपात ए बी बराबर दिया रहेगा एक अनुपात दो, यानी क्या है बीसी बटा ए बी बराबर क्या है एक बटा दो, यानी बीसी अनुपात ए बी दिया है एक अनुपात दो हो तो अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात हम कैसे ज्ञात करते हैं ये हम लोग सीखते हैं। दोस्तों सबसे पहले अभी मैंने आपको बताया कि हम तीसरी भुजा निकाल सकते हैं, लेकिन किसकी मदद से, तो पाइथागोरस प्रमेय से। थोड़ा एक झलक हम फिर से पाइथागोरस प्रमेय को देख लेते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में तो मैंने बताया ही है, लेकिन फिर से आपको ताजा ताजा दिखा देता हूँ। ये क्या है, यदि किसी समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं का अनुपात दिया हो, जी हाँ अभी तो ये हम लोग टॉपिक ही पढ़ रहे हैं कि दो भुजाओं का अनुपात दिया रहेगा, तो हम पाइथागोरस प्रमेय से तीसरी भुजा की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं। जी हाँ, हम तीसरी भुजा की लंबाई आराम से आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, वो किसकी मदद से, तो क्या पाइथागोरस प्रमेय की मदद से। जी हाँ, पाइथागोरस प्रमेय की मदद से। तो हम एक झलक पाइथागोरस प्रमेय को समझ लेते हैं। वो क्या है पाइथागोरस प्रमेय में दोस्तों क्या होता है, इसके पिछले वीडियो में हमने जाना था लंब कर्ण और आधार के बारे में फुल डिटेल में समझ लिया था कि लंब कर्ण आधार हम कैसे किसे बोलेंगे, ये हमने समझा था। तो क्या है ये संबंध लंब कर्ण और आधार में बताता है, वो क्या बताता है कि पाइथागोरस प्रमेय में क्या होता है, कर्ण स्क्वायर, जी हाँ कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। कर्ण को क्या होता है हाइपोटेनस या हाइट, इसे हम एच स्क्वायर बोलते हैं, बराबर क्या होता है लंबाई का एल यानी लेंथ और आधार का बी यानी बेस, यानी एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर होता है। ये हो गया कर्ण के लिए। अब दोस्तों मेन फॉर्मूला तो हमारा ये है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। लेकिन दोस्तों इसे तोड़ तोड़ कर हम बहुत सारे बना सकते हैं, पांच छह बना सकते हैं। वो कैसे, अब इसे कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर है, तो इसे क्या हमने एच के माध्यम से लिख लिया, एच स्क्वायर बराबर एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर लिख लिया। यदि हमको सिर्फ एच निकालना हो तो क्या ये स्क्वायर उधर रूट में चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा रूट अंडर एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर, ये हो गया। अब यदि हम चाहते हैं क्या कि सिर्फ हम एल स्क्वायर का मान निकाले, तो यहाँ पे देखिए तीसरा फॉर्मूला हमारा कैसे बनता है, एल स्क्वायर निकालेंगे तो क्या है बी स्क्वायर इधर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा हमारा एच स्क्वायर, ये माइनस में चला जाएगा, माइनस बी स्क्वायर बराबर क्या होता है एल स्क्वायर। इसे सीधा ऐसे लिख सकते हैं ना, एल स्क्वायर बराबर क्या होता है H square minus B square, ये हो गया हमारा। यदि सिर्फ हम एल निकालना चाहते हैं यानी लेंथ निकालना चाहते हैं तो क्या ये रूट उधर, उधर चला जाएगा। यदि सिर्फ हम बी निकालना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा एल उधर माइनस में चला जाएगा, यानी H square minus L square बराबर बी स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार से हम फॉर्मूला को, यानी मेन जो आपका फॉर्मूला है वो ये है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर। आप, आपको यदि ये नहीं आते तो इसी फॉर्मूला बैठा ले और बाद में उसी समीकरण की मदद से आपको उसे सॉल्व कर ले। तो ये हो गया मेन फॉर्मूला, आपको ये याद रखने हैं, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर, और, और सारे जो फॉर्मूले होते हैं वो बनाते बनाते आपको खुद ही याद हो जाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रोसेस क्या होता है, कैसे बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पे क्या है हमारा, किसी समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण बी क्या है, समकोण है। तो सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। जी हाँ, एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। यहाँ पे मैं एक ट्रायंगल खींच लेता हूँ, यहाँ पे मैं एक ट्रायंगल बना लेता हूँ, मैं यहाँ पे ट्रायंगल बना लेता हूँ। चलिए मैं एक यहाँ पे ट्रायंगल बना लिया।
अब क्या है, कोण बी नब्बे डिग्री का है, तो कोण बी इसे मान लेता हूं, कोण बी क्या है, इसे नब्बे डिग्री यहाँ पे हम लिख देते हैं, ये कोण बी है और इसे हम ए लिख देते हैं और यहाँ सी है, क्या है ए बी सी। अब यहाँ पे क्या दिया गया, कोण बी तो नब्बे डिग्री दिया हुआ है। दोस्तों त्रिकोणमिति में क्या होता है कि किसी भी क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले आपको क्या फिगर बना लेने होंगे। यदि आप फिगर बना लेंगे तो वो क्वेश्चन और ही हल्का हो जाएगा, आपको खुद ही समझ में आने लगेंगे। अब क्या है, यहाँ पे दिया हुआ है कोण बी क्या है नब्बे डिग्री है, तो बीसी बाई ए बी दिया हुआ है इतना हो तो अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करें। जी हाँ, तो यहाँ पे कोण बी है। अब क्या है कोण ए, कोण ए के लिए हम काम कर रहे हैं तो कोण ए से हम चलते हैं। कोण ए के क्या, इसके पहले हमने क्या है कोण ए के लिए हम सिर्फ काम कर रहे हैं, कोण ए से हम निकालते हैं, कोण सी से भी आप निकाल सकते हैं, दोनों माध्यम से निकाल सकते हैं। क्या है कोण ए के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, टॉपिक ही है हम कोण ए के लिए, हम कोण ए से चल रहे हैं। इसमें क्या दिया गया है बीसी अनुपात ए बी, यानी बीसी अनुपात ए बी, ए बी क्या है हमारा ये, यानी बीसी अनुपात ए बी दिया हुआ है कितना वन अनुपात दो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखते हैं क्या, यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे हम क्या लिखते हैं वो प्रोसेस को हम जानते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे क्या दिया है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या, इसका सॉल्यूशन हम निकालते हैं। सॉल्यूशन यहाँ पे क्या, सबसे पहले हम लिख देते हैं दिया है, दिया है या गिवन भी आप लिख सकते हैं, दिया है, क्या दिया है उसे हम यहाँ पे लिखते हैं, क्या दिया है बीसी अनुपात ए बी बराबर वन बाई टू। यहाँ पे मैं लिख देता हूं बीसी बाई ए बी बराबर क्या दिया हुआ है वन बाई टू दिया हुआ है। बीसी बाई ए बी बराबर क्या दिया हुआ है वन बाई टू दिया हुआ है। अब दोस्तों वन बाई जो टू दिया गया है इसे आप क्या बराबर के मान लीजिए, बराबर के माना, बराबर के इसे मान लिए, क्या है एक बटा दो बराबर के मान लिए। अब के मान लिए तो ये क्या हो जाएगा, बीसी का मान कितना हो जाएगा, अब इसलिए बीसी का मान हो जाएगा बीसी बराबर वन के, वन के हो जाएगा यानी डायरेक्ट के हो जाएगा। बीसी बराबर क्या हो जाएगा वन के, यानी सीधे इसे हम के लिखते हैं। अब ए बी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा ए बी, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, क्योंकि हम के माने हैं इसलिए ए बी का मान ये इतना आ जा रहा है, तो ए बी, ए बी बराबर क्या हो जाएगा टू के, यानी के से गुना कर देना है टू के, ये क्या हमने माना है, ये हमने मान लिया। अब दोस्तों क्या है, अब तो दो भुजा की यानी लंबाई जो है वो हमने यहाँ पे इसे के मानकर इसे निकाल लिया। अब तीसरी भुजा की लंबाई हम कैसे निकालेंगे, तीसरी भुजा की लंबाई निकालने के लिए क्या होता है दोस्तों, पाइथागोरस प्रमेय की सहायता लेनी पड़ती है। यहाँ पे हम लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से हम चलते हैं यहाँ पे। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, पाइथागोरस प्रमेय को सबसे पहले हम लिख लेते हैं कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, ये होता है, जिसे हम इंग्लिश में कैसे लिखते हैं? एच स्क्वायर बराबर क्या लिखते हैं? एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर, ये हम लिखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, बीसी का मान क्या है, बीसी का, तो यहाँ पे के, तो हम इस फिगर में के लिख देते हैं। ए बी का मान क्या है, टू के है, तो यहाँ पे हम क्या टू के लिख देते हैं। इस फिगर में हमने ये लिख दिया। अब क्या है, कोण ए की, कोण ए से हम चल रहे हैं, यानी कोण ए के लिए हम ये निकाल रहे हैं, कोण ए से निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, अब एच स्क्वायर यानी कोण ए के लिए क्या है, कोण ए के लिए लंब क्या हो जाएगा, यानी कोण ए के सामने की भुजा क्या है, कोण ए के सामने की भुजा, कोण जिस कोण से आप चलते हैं उसके सामने की भुजा क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। लंब क्या हो जाएगा, बीसी हो जाएगा। और क्या है, नब्बे डिग्री के सामने की भुजा क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। तो कर्ण कहते हैं तो क्या है, एच के जगह पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एच की जगह क्या हो जाएगा, एसी हो जाएगा, नब्बे डिग्री के सामने की भुजा, ये क्या है, कर्ण है। तो एच स्क्वायर क्या है, एसी स्क्वायर यहाँ पे हम लिखेंगे, एसी स्क्वायर, एसी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एसी स्क्वायर बराबर क्या है, बीसी स्क्वायर हो जाएगा, लंब स्क्वायर, और जो आधार, आधार क्या है, यानी तीसरी कोण की सामने की भुजा क्या हो जाएगी, इसकी कोण ए के लिए ये आधार हो जाएगी। ये हमने समझ लिया। क्या है, कोण ए के सामने की भुजा क्या है, बीसी, तो यानी ये लंबाई है इसकी, बीसी का स्क्वायर, जो क्या हो जाएगा, बेस क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, यानी तीसरी भुजा की सामने की, तीसरी कोण की सामने की भुजा क्या हो जाएगी, ए बी, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए बी स्क्वायर, यानी इस तरह से आपको लिख लेना है। उसके बाद में यहाँ पे क्या है, एसी स्क्वायर, अब कर्ण स्क्वायर देखिए आपको कर्ण स्क्वायर क्या है, इसमें है, तो एसी स्क्वायर तो हमको निकालना ही है, तो एसी स्क्वायर तो हम लिखेंगे ही, एसी स्क्वायर तो हम यहाँ रहने देंगे। उसके बाद क्या है, बीसी स्क्वायर, बीसी का मान इसमें दिया हुआ है क्या, के, तो यहाँ पे हम लिखते हैं के स्क्वायर प्लस, और ए बी का मान कितना दिया हुआ है, टू के, तो यहाँ पे लिखते हैं टू के का स्क्वायर। अब क्या है, हम एसी स्क्वायर का तो मान निकालना ही है, तो इसे रहने देंगे, के स्क्वायर हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा, दो दूनी कितना हो जाएगा चार, और के में कैसे करेंगे, के स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे चलिए फिर एसी स्क्वायर रहने देते हैं, अब दोनों को जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, के स्क्वायर प्लस फोर के स्क्वायर, दोनों को जोड़िएगा कितना आ जाएगा, फाइव के स्क्वायर। यहाँ पे लिखते हैं फाइव के स्क्वायर, फाइव के स्क्वायर ये हो गया। उसके बाद हमारा क्या है, फाइव के स्क्वायर हो गया। अब हम सिर्फ एसी का मान निकालेंगे, सिर्फ एसी का मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर उधर रूट में चला जाएगा, ये रूट में चला गया फाइव के स्क्वायर, फाइव के स्क्वायर हो गया। अब हम सिर्फ एसी का मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, के का स्क्वायर है तो सिर्फ के हो जाएगा और रूट के अंदर क्या रहेगा, फाइव रहेगा, रूट फाइव और यहाँ पे के हो जाएगा। ये हमने समझ लिया। क्या हमने एसी का भी मान निकाल लिया, तो एसी का मान हम क्या निकाले, root under five के, रूट अंडर फाइव के हमने निकाल लिया, तो ये हो गया। अब हम अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात कैसे निकालेंगे, तो क्या है, हमको पी का मान हमको मिल गया, पी का मान कितना है के, और क्या है यहाँ पे, तो साइन, चलिए यहाँ पे मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ। चलिए अब हम साइन A का मान निकालते हैं। साइन A, साइन A बराबर क्या होता है दोस्तों? साइन A, तो इसे याद करने के लिए क्या होता है, इसका शॉर्टकट क्या है, इसे लाल बटा कक्का, के के ए कक्का। ये क्या हुआ? साइन कॉस टेन, यानी साइन कॉस टेन का मतलब क्या हुआ? साइन का मतलब हुआ क्या? एल बाई के, यानी लंब बटा कर्ण। क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा, हम पी लिखेंगे, पी बाई एच होता है। साइन A के लिए क्या होता है? पी बाई एच, तो पी बाई एच होता है, तो पी, इसमें पी का मान कितना दिया हुआ है? बी सी पी है, यानी क्या है ये लंब है, तो यहाँ लिखेंगे के बाई और एच कितना हमारा आया है? रूट अंडर फाइव के, रूट अंडर फाइव के। अब दोस्तों के से ये के कट जाएगा तो इसका मान कितना आ गया? One by root under five. ये इसका मान हो गया साइन A के लिए, साइन A का मान हो गया। अब इसी प्रकार से क्या हम अगला निकालते हैं कॉस A का मान, कॉस A, कॉस A का मान निकालेंगे तो कॉस A का मान क्या होता है? दूसरा क्या है हमारा? आधार बटा कर्ण, यानी ये कॉस, कॉस के लिए होता है आधार बटा कर्ण। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ये B by H, B by H होता है, तो बी बाई एच होता है तो क्या बी इसमें हमारा कितना आया है? तो टू के है यहाँ पे, तो हम टू के लिखते हैं, टू के बाई एच कितना हमारा आया है, एसी क्या है हमारा कर्ण है, तो एच का मान कितना आया है? रूट फाइव के, यहाँ पे लिखते हैं रूट फाइव के। अब के से के के काट देंगे तो क्या यहाँ पे हो जाएगा? टू बाई रूट फाइव, ये हमने समझ लिया। अब तीसरा क्या है हमारा, तीसरा त्रिकोणमितीय अनुपात में क्या होता है? टेन ए, टेन ए का मान निकालेंगे वो क्या होता है? तो क्या है? लंब बटा आधार, यानी साइन कॉस टेन होता है साइन के लिए लंब बटा कर्ण, आधार बटा कर्ण क्या होता है कॉस के लिए, और लंब बटा आधार क्या हो जाएगा टेन के लिए। तो टेन ए का मान हम निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा? लंब बटा आधार। तो लंब क्या है? बीसी, तो बीसी का मान कितना दिया हुआ है? तो यहाँ पे सबसे पहले लिख लेते हैं पी बाई बी, यानी पी बाई बी। ये तो दोस्तों समझने के लिए एल से लंब ऐसे हम लोग याद करने के लिए ऐसे ट्रिक को बनाए हुए हैं, यानी बनाया गया है। तो पी बाई बी हो गया, तो यहाँ पी का मान कितना दिया हुआ है, पी का मान कितना है के, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं के, और आधार का मान कितना दिया हुआ है टू के, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं टू के। अब के से के को काट देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा वन बाई टू, ये हो गया। अब दोस्तों हम कॉसेक की ओर चलते हैं, ये तो तीन हम निकाल लिए, अब कॉसेक का मान निकालेंगे, C O S C cosec, cosec A का मान निकालेंगे, वो क्या होता है साइन का उल्टा होता है, यानी एच बाई पी होता है। तो ये क्या है, आप कटाएंगे ही नहीं, डायरेक्ट इसे उल्टा कर सकते हैं, या एच बाई पी होता है तो एच का मान कितना है रूट फाइव के बाई के, तो के को के उससे काट दीजिए, उसके बाद क्या हो जाएगा रूट फाइव आ जाएगा हमारा। ये हो गया कॉसेक A के लिए। उसके बाद क्या हम सेक A का मान निकालते हैं, सेक A का मान निकालेंगे तो क्या होता है, ये कॉस का उल्टा होता है, यानी एच बाई बी होता है, एच बाई बी होता है। यहाँ एच का मान कितना दिया हुआ है रूट फाइव के, और बी का मान कितना है बी का मान कितना है? टू के है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू के के से के कट जाएगा तो वो क्या हो जाएगा हमारा root under five by two, ये हो गया। अब लास्ट क्या है हमारा कॉट कॉट ए का मान निकालेंगे तो कॉट ए का मान कैसे निकालेंगे? टेन का उल्टा होता है, टेन का उल्टा तो टेन का क्या पी बाई बी होता है तो इसका क्या हो जाएगा? बी बाई पी। अब चलिए बी का मान कितना है? टू के, और पी का मान कितना है? के, तो के से के कट जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? टू बाई वन बराबर क्या होता है? टू। तो दोस्तों इस प्रकार से हम पी, बी और एच को पहले ज्ञात कर लेंगे। यानी क्या है, दो अनुपात दिए रहेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, के मान लेना है। के मानने के बाद क्या है, ये दोनों अलग अलग हो जाएगा, यानी बीसी बराबर जितना रहेगा उतना के हो जाएगा और ए बी बराबर जितना रहेगा उतना हो जाएगा। ये हो जाएगा, फिगर बना लेने हैं, फिगर में आपको लिख लेना है। उसके बाद क्या है, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। इस इस फॉर्मूला की मदद से हम तीसरी भुजा को भी निकाल सकते हैं। इस प्रकार से आपको बनाने हैं और लास्ट में जैसे ही आप पी, बी और एच का मान निकालेंगे, अब हमने क्या कोण ए की ओर से चला तो ये हमारा पी हो गया, ये बी हो गया, लेकिन कर्ण तो अपनी जगह पे ही रहता है, ये मैं आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताया। और यदि हम कोण सी की ओर से चलते तो क्या हो जाता, लंब हमारा ये हो जाता है इसके सामने की भुजा, और क्या इसका आधार ये हो जाता है, यानी ए के सामने की भुजा क्या हो जाती, आधार हो जाती, और कर्ण तो अपनी जगह पे रहता है। दोस्तों ये हल्का फर्क होता है, जिस कोण से आप चलेंगे उसके सामने की भुजा लंब हो जाती है और जो तीसरी भुजा रहती है उसके सामने की भुजा आधार हो जाती है। तो ये इसमें हल्का अंतर है। तो इस प्रकार से हमने क्या साइन, कॉस, टेन और कोसेक यानी कि त्रिकोणमितीय अनुपात सभी अनुपात को हम ज्ञात कर सकते हैं यदि दो भुजाएं आपको दिए रहेंगे। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिए जाते हैं। जैसे ही हम चैप्टर को बनाएंगे या साधित प्रश्न को बनाएंगे, जो एग्जाम्पल दिए रहते हैं, तो हम और फुल डिटेल में इसे जानते रहेंगे। फिलहाल के लिए मैं इस टॉपिक को आपको इसलिए बताया कि आप खुद से प्रयास करते रहें। अभी क्या थ्योरी का हम लोग का क्लास चल रहा है, हम लोग फुल डिटेल में थ्योरी को जानते रहेंगे। तो फिलहाल ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके बताएं। यदि ये वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी तो प्लीज अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें, और इस वीडियो में आपको किसी भी प्रकार की कोई कमी रहती है तो प्लीज एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नए वीडियो और नए अंदाज के साथ। जय हिंद, जय भारत।